नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. 2021 में खतरे की घंटी बज रही है, डेंजर साइन आपके सामने है। आपकी आय, आपकी नौकरी को खतरा है। 2021 में बुरे दिन आ सकते हैं। मैं ये क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जो लग रहा था इकोनॉमिक रिकवरी आ रही है, पटरी पर फिर से आ रही है। कॉर्पोरेट सेक्टर का जो जुलाई से सितंबर का क्वार्टर है, तिमाही है, उसमें बिल्कुल रिकॉर्ड प्रॉफिट हुआ है, बहुत सालों में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट। फिर भी जो मिडिल क्लास है, नौकरी पेशा हम जैसे लोगों, उन लोगों को क्या मिला था? ठेंगा, बिल्कुल ठेंगा मिला था। अब बात यह है कि कॉर्पोरेट परेशान है क्योंकि लग रहा है कि उनका प्रॉफिट भी घटने वाला है, और अगर उनका प्रॉफिट घटने लगे तो असर किस पर होगा? क्या कॉर्पोरेट पे होगा? हाँ, उन पर तो थोड़ा बहुत होगा, लेकिन सबसे पहले होगा तो आप पे होगा। और क्यों होगा, कैसे होगा, इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। तो जब हम किसी इकोनॉमी की बात करते हैं, हम लोगों को जब नौकरी मिलती है, किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में नौकरी मिलती है, तो एक कॉर्पोरेट में जहां हम काम करते हैं, एक कंपनी के मालिक के सामने क्या-क्या खर्चे हैं। सबसे बड़ा खर्चा है जिसको कहते हैं रॉ मटेरियल, यानी कि कच्चा माल। जैसे कि हुआ आपका स्टील, साथ में आपका हो गया सीमेंट, बड़े-बड़े जो इनपुट होते हैं, कोयला हुआ, कोयले से इलेक्ट्रिसिटी बनती है। और कोई भी सेक्टर हो, चाहे वो कारखाना हो या सर्विस हो, इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा, बिजली का खर्चा तो होता ही रहता है। साथ में और भी चीज़ें हैं, जैसे ईंधन है, जैसे पेट्रोल डीजल है, ये सब भी बहुत मायने रखते हैं, रबर वगैरह है, ये सब भी मायने रखते हैं। तो टोटल जो रॉ मटेरियल है, ये एक बड़ा खर्चा होता है कॉर्पोरेट के लिए। साथ में एक और बड़ा खर्चा क्या होता है, वो है जो वेजेस और सैलरी, यानी कि वेतन जो दिया जाता है, मजदूरी जो दी जाती है, वो एक बड़ा खर्चा है कॉर्पोरेट के लिए। और तीसरा खर्चा वो है बैंक से पैसा जो उठाती है कॉर्पोरेट, या स्टॉक मार्केट से जो पैसा उठाती है, जिसको हम कहते हैं कॉस्ट ऑफ फाइनेंसिंग। क्योंकि कोई भी आपको काम चलाना हो, बिजनेस चलाना हो, तो पैसे की ज़रूरत तो होगी ही, है ना, क्योंकि आपको चीज़ें खरीदनी पड़ेंगी, कच्चा माल खरीदना पड़ेगा, आपको सैलरी देनी पड़ेगी, और जब तक आप चीज़ चीज़ बेच कर वापस आपके हाथ में पैसा आता है, उससे पहले ही आपको सैलरी देना पड़ता है, पहले ही आपको चीज़ें खरीदने पड़ते हैं, तो लोन लेना पड़ता है, फाइनेंस उठाना पड़ता है मार्केट से। तो कॉस्ट ऑफ फाइनेंस एक चीज़ होती है बहुत बड़ी। तो ये तीन मोटे-मोटे बड़े खर्चे किसी भी कॉर्पोरेट के लिए होता है बिजनेस करने के लिए। खैर, अगर हम अप्रैल से सितंबर की बात करें, पहले जो छः महीने हैं उसमें कुछ तो आ, सभी चीज़ों में गिरावट आई है, लेकिन जो जुलाई से सितंबर का क्वार्टर है, जिसको Q2 कहा जाता है, सेकेंड क्वार्टर, जो 2020-21 का सेकेंड क्वार्टर है, इसमें क्या हुआ है कि सबसे पहले जो हुआ, कच्चे माल का के जो दाम है वो धड़ाधड़ गिर गए। कच्चे माल के दाम जब गिर गए तो क्या हुआ, जैसे मैंने कहा एक बड़ा कारण इसका क्या है कि जो फैक्ट्री थे उस पर ताला लगा हुआ था। अगर फैक्ट्री पर ताला लगा हुआ है तो वो कुछ बना नहीं रहे हैं, अगर वो कुछ बना नहीं रहे तो वो सामान खरीद नहीं रहे हैं, कच्चा माल खरीद नहीं रहे हैं। कच्चा माल जो तैयार करते हैं वो आ, उनको सस्ते में बेचना पड़ रहा है। अब दूसरी बड़ी बात है चीन, जो कि सबसे ज़्यादा दुनिया में कच्चा माल खरीदती है, क्योंकि चीन के फैक्ट्री एक तरीके से दुनिया की फैक्ट्री है चीन, तो कच्चा माल भी सबसे ज़्यादा चीन ही खरीदती है। चीन का जो ग्रोथ रेट है, हाँ वो पॉजिटिव था, लेकिन जो ग्रोथ रेट होना चाहिए, जितना वो पैदावार करती है, बढ़ता है, वो बढ़ा नहीं, इसलिए कच्चे माल का जो दाम है वो धड़ाधड़ गिर गया। कच्चे माल का जब दाम गिरा तो साथ में क्या हुआ, जो एक तो डिमांड जो कम हो रही है, मांग कम हो रही है, मांग कम हुई तो हमें पता है कोविड के बीच में क्या हुआ, लोगों की छटाई हुई, एम्प्लॉयमेंट गिर गया हमारे देश में, रोजगार गिर गया। सिर्फ जो मजदूर वर्ग है उनका नहीं, सिर्फ ऐसे नहीं जो माइग्रेंट लेबरर है उनका नहीं, वाइट कॉलर जिसको कहते हैं, खैर मैंने पिंक कॉलर पहन रखा है, लेकिन वाइट कॉलर जो हमारे जैसे लोग हैं जो जाकर बाबूगिरी का काम करते हैं, ऑफिस में बैठ के काम करते हैं, दुकान में काम करते हैं, वाइट कॉलर जो लोग हैं उनके भी रिकॉर्ड नंबर पर नौकरी गई। तो जो कंपनियां हैं जिन्होंने लोगों को काम पे रखा था, उनका जो Wage Bill कहते हैं, टोटल जो वेतन और मजदूरी वो देते हैं वो भी घट गया। तो एक तरफ मैंने पहले आपको कहा क्या घटा था, रॉ मटेरियल का दाम घटा है, और साथ में दूसरा है वेजेस और सैलरीज जिसको कहें वो भी घट गया जुलाई से सितंबर के महीने में, तीन महीने में पिछले साल की तुलना में। और कॉस्ट ऑफ फाइनेंस, क्योंकि आरबीआई ने लगातार जो रेट है उसको काटती रही, आरबीआई इंटरेस्ट रेट, साथ में पैसा मार्केट में छोड़ती रही, बैंकों ने कोशिश किया लोगों तक, बिजनेस तक पैसा भेजने की, तो cost of finance, interest rate जो देना पड़ता है, ब्याज दर जो देना पड़ता है, वो भी घट गया। तो तीनों तरह के खर्च जो है वो कम हो गए। अब कॉर्पोरेट का क्या हुआ, टोटल बिक्री उनकी कम हो गई क्योंकि लोग खरीदने वाले नहीं थे, मांग कम हो गई, टोटल बिक्री कम हो गई, लेकिन जो खर्च है उनका वो और भी कम हो गया। इसके चलते क्या हुआ, उनका प्रॉफिट बढ़ गया, प्रॉफिट ऊपर, बाकी सब चीजें नीचे, कॉर्पोरेट का प्रॉफिट, सूट बूट वाले पूंजीपति का प्रॉफिट, मुनाफा बढ़ गया। अब बात यह है कि प्रॉफिट तो कॉर्पोरेट का बढ़ गया, सही बात है, लेकिन आप सोचिए कि अगर प्रॉफिट कॉर्पोरेट का बढ़े, लेकिन जिनको पैसा मिल रहा है उनका ना बढ़े, उनका जो आय है वो ना बढ़े, तो कॉर्पोरेट जो बनाता है वो खरीदेगा कौन? खैर एक दूसरे को तो बेचते हैं, है ना, मशीन बना के बेचते हैं, कच्चा माल बनाकर बेचते हैं, जो पैसा आ रहा है वो स्टॉक मार्केट में लगाते हैं, जो अमीर लोग हैं स्टॉक मार्केट से पैसा उठाते हैं, तो थोड़ा बहुत तो एक दूसरे में ही अपना मुनाफा वो घुमाते रहते हैं। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब बड़ी बात यह है कि देखिए धीरे धीरे चीन में प्रोडक्शन वापस आ रहा है। और आप जानते हैं कि वुहान जहां पर ये पूरा मामला शुरू हुआ था, ये कोरोना वायरस का मामला जहां पे शुरू हुआ था, वहां पे तो आजकल रेस्टोरेंट वगैरह भी खुल गया है, पूरा जो नाइट लाइफ कहते हैं, बार रेस्टोरेंट सब कुछ फिर से खुल गया है वुहान में। तो चीन वापस पटरी पे आ चुकी है। चीन में फिर से कच्चे माल का जो डिमांड है वो बढ़ रहा है। इसके चलते क्या हो रहा है, स्टील के दाम हो, कोयले के दाम हो, सीमेंट के दाम हो, रबर के दाम हो, सब ऊपर जा रहे, तेजी से ऊपर जा रहे। नवंबर दिसंबर में तेजी से ये सारे ऊपर गए हैं दाम। और इसका असर क्या है? इसका असर ये है कि जब कॉर्पोरेट जो इसको यूज करते हैं, कंपनियां जो इसको इसका इस्तेमाल करते हैं कच्चे माल के तौर पे बना के चीज़ें हम लोगों को बेचते हैं या एक दूसरे को बेचते हैं, उनका जो खर्च है, कच्चे माल पर खर्च है वो बढ़ रहा है। रॉ मटेरियल पर जो खर्च है लगातार वो बढ़ रहा है पिछले दो महीनों में। कुछ कॉर्पोरेट ने क्या किया है, दाम बढ़ा रहे हो, चीज़ों के दाम बढ़ा रहे हैं क्योंकि खर्च उनका बढ़ रहा है, तो वो क्या करेंगे, गाड़ियों के दाम जैसे थोड़े धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, है ना। अब क्या होगा इसका असर? एक तरफ हम जानते हैं कि लोगों ने कुछ बहुत, थोड़ा बहुत खरीदा था फेस्टिवल सीजन में, लेकिन उसके बाद फिर से खरीदारी कम हो गई है। अगर खरीदारी कम हो गई तो किसको बेचेंगे? तो मुनाफा घट जाएगा। या तो जो उनका टोटल जो बेच रहे हैं वो बढ़ जाए खर्चे के साथ साथ, फिर उनको फायदा है। लेकिन अगर वो टोटल चीज बेचना जितना है वो बढ़ा नहीं सके, खर्चा बढ़ गया, तो फिर खर्च बढ़ेगा तो क्या होगा, मुनाफा घटेगा। अब कोई भी जो सूट बूट वाला पूंजी का मालिक है वो अपना मुनाफा कम करने नहीं देता है। वो क्या करता है, जो लोगों को उन्होंने काम पे रखा है, कर्मचारी है, उनका सैलरी, उनका वेतन, उनकी मजदूरी पहले काटता है। तो क्या करते हैं सबसे पहले, लोगों की छटाई, लोगों की छटाई। जहां पे अगर 100 लोग काम कर रहे थे, अगर वो कहें कि देखिए नौ नब्बे लोगों का ही काम के लायक है, 10 लोगों की छटाई, अब वो 90 को भी वो नहीं रखेंगे। वो क्या कहेंगे कि जो 90 लोग हैं उनमें से 10 की छटाई कर दो और ये जो 80 है ना उनसे ज़्यादा काम करवा। इनको बोलो कि ओवर टाइम करना है या आप जितना टाइम, आपका जितना वेतन है, पहले आपको दिन में 8 घंटा काम करना पड़ता था, अब आपको 10 घंटा पढ़ना पड़ रहा है। ऑफिस में घर से फोन आएगा कि अभी तक घर नहीं आए, नहीं, ओवर टाइम ज़्यादा देर तक रुकना पड़ रहा है। और आप जानते हैं कि जो वाइट कॉलर बाबू वर्ग के लोग हैं, मैनेजर क्लास के लोग हैं, उनको तो ओवर टाइम भी नहीं होता है, है ना। तो आपको ऑफिस में देर तक काम करना पड़ेगा, आपके आसपास के लोगों की छटाई हो जाएगी कुछ लोगों की, या हो सकता है आपकी भी छटाई हो जाए, क्योंकि इसी तरह का एक ही उपाय है कॉर्पोरेट के पास खर्च कम करने का, वो है वेतन और मजदूरी, Wage Bill, सैलरी बिल, इसको काटना, क्योंकि जो कच्चे माल, कच्चा माल जो वो खरीद रहे हैं वो उनके हाथ में नहीं है। तो यही होने वाला है। इसका मतलब है कॉर्पोरेट अपना जो मुनाफा है उसका मार्जिन बरकरार करने के, रखने के लिए हम जैसे लोग जिनको वो काम पे रखते हैं उनकी या तो छटाई करेंगे या उनका सैलरी काट देंगे या उनका सैलरी बढ़ने नहीं देंगे। इसका मतलब है महंगाई दर बढ़ेगी लेकिन आपकी सैलरी उसके साथ साथ नहीं बढ़ेगी। इसका मतलब है असल तौर पे आपकी सैलरी घट जाएगी। यानी 2020-21 में जो आप सोच रहे थे कि फिर से पटरी पर आ रही है, अच्छे दिन आएंगे, कोविड खत्म हो जाएगा, ऐसा आपको तैयार रहना पड़ेगा कि इसका उल्टा भी हो सकता है, आप पर असर और भी बुरा हो सकता है। हाँ, कुछ कुछ जगह पे जैसे सीमेंट के दाम बढ़ गए तो सीमेंट का फैक्ट्री जो कंपनियां हैं उनका मुनाफा बढ़ेगा, जो स्टील बनाते हैं उनका मुनाफा बढ़ेगा, लेकिन ये ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉय नहीं करते हैं, ये मजदूरों को करते हैं और ये बहुत कैपिटल इंटेंसिव है। यहाँ पे फैक्ट्री मशीन वगैरह चलता है और वही रेट पर चलेगा, ज़्यादा यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा नहीं, रोज़गार नहीं बढ़ेगा। तो यही आपको याद रखना पड़ेगा। 2020 तो निकल गया है, अच्छा नहीं था 2020, 2021 और भी बुरा हो सकता है। इसके लिए तैयार रहिए, थोड़ी सी बचत कीजिए, इस वक्त भी बचत कीजिए, जो जो आप कर सकते हैं वो बचत कीजिए, क्योंकि 2021 में भी आपका रिवाइवल उतनी जल्दी आने वाला नहीं है। आज का एपिसोड यहीं तक।